लो भाई आ गया है नया नवेला Mobile फ़ोन, फटाफट से चलते हैं और अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी। तो यार एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है तीन जून और अभी मैं हूँ भैया गुड़गांव में, अपने होम टाउन, अपने स्टूडियो पर। और भाई अभी रात के कुछ ओ तेरी साढ़े बारह बज रहे हैं और बड़े ऊट पटांग टाइम पे ये व्लॉग शुरू कर रहा हूँ। तो सीन क्या है, कल मुझे अपने इस पुराने वाले फ़ोन से छुटकारा मिलने वाला है, दूसरा फ़ोन फ़ोन मिल जाएगा मुझे नया मेरे लिए। तो उसकी फ़ोन की थोड़ी सी एक्साइटमेंट हो रही है या फिर कह लो चुल हो रही है, तो नींद नहीं आ रही है। तो मुझे कुछ काम निपटाने थे, मैंने सोचा निपटा लूँ। फ़ोन की पूरी स्टोरी क्या है वो मैं आपको बाद में बताऊँगा, बट एक दो दिन से मैं ये सारे पर्दे लेकर आया हुआ हूँ, क्योंकि पीछे अगर आप देखोगे ना ये वाले पर्दे, तो ये बहुत पुराने पर्दे हैं। आप में से भी बहुत लोग कमेंट करते रहते हैं कि भैया चेंज करो, पर्दे अच्छे नहीं लग रहे हैं। तो भाई ये जो पर्दे हैं ना, जब मैंने लास्ट ईयर यहाँ पे शिफ्ट किया था, आप में से बहुत लोगों को पता होगा ये स्टूडियो मैंने रेंट पे ले रखा है। तो जब मैंने यहाँ पे शिफ्ट किया था तो जो यहाँ के ओनर है, ये वाले पर्दे उन्हीं के ही है, तो ये ऑलरेडी पहले से लगे हुए थे, इसलिए मैंने चेंज ही नहीं किया। बट अब मुझे भी ये थोड़े बेकार से लगने लग गए, इसलिए मैं काफ़ी सारे खरीद लाया। और खाली इस वाली विंडो के लिए नहीं, मतलब इसके पीछे विंडो है, ये देखो बाहर रात हो रही है, साढ़े बारह बज रहे हैं रात के। तो इस वाली विंडो के लिए नहीं, यहाँ पर देखो ये वाली एक अलमीरा टाइप बनी हुई है, इसके आगे मैंने ग्रीन स्क्रीन लगा ली थी अपनी, तो ये भी गंदी सी हो गई है, यहाँ के लिए भी ले आया हूँ। और सामने वो जो गेट दिख रहा है वहाँ के लिए भी ले आया हूँ। तो हर जगह के फटाफट से चेंज करते हैं। तो लो भैया यहाँ के तो लग गए हैं, बड़े मस्त लग रहे हैं ना, देखो कलर भी मस्त चूज़ किया, अच्छे से देख लो ये देखो। तो सही है यार, मतलब तीन पर्दों में काम हो गया और दिखने में मतलब लुक्स वाइज भी थोड़े अच्छे लग रहे हैं। फटाफट से इन इन दोनों जगह का भी काम निपटाते हैं। तो भाई उस साइड का तो क्या सीन था, वहाँ पर तो ऑलरेडी पहले से पर्दे लगे थे, तो इसलिए डंडा भी लगा हुआ था जिस पे पर्दे डलते हैं। बट यहाँ पर कोई पर्दा ऑलरेडी नहीं लगा हुआ है, तो मैं ये डंडा भी खरीद के लाया हूँ। और इस तरह के दो हुक है जो मेरे को वॉल पर माउंट करने पड़ेंगे, इसी के ऊपर ऐसे जो ये डंडा टिक जाएगा। तो इसके लिए मैं कुछ कील और हथौड़ी भी ले आया हूँ, फटाफट से करते हैं, क्योंकि यहाँ ज़्यादा टाइम लगने वाला है, ठोकना भी है, फिर सेट करना है, फिर पर्दे लगेंगे। भाई एक दिक्कत हो गई है, जोश जोश में हथौड़ी तो उठा ली बट हो ही नहीं पाया। एक्चुअल में ये जो दीवार पे लगना है ना, वो ड्रिल मशीन से ही लग पाएगा, हथौड़ी से कील अंदर घुस ही नहीं रही है, तो यहाँ नहीं घुस रही तो उधर की साइड भी मतलब नहीं घुसेगी। तो देखते हैं कल कंटिन्यू करेंगे, कोई ड्रिल मशीन का जुगाड़ होता है या किसी को बुलाना पड़ेगा, वरना मेरे से तो हो नहीं रहा भाई ये घर पे। तो वैसे तो मैं भैया लॉकडाउन को दोष देता रहता हूँ कि घर बैठे बैठे लॉकडाउन में मेरा पेट बाहर निकल रहा है, बट एक्चुअल रीज़न ये है, मतलब रात के एक डेढ़ बजे ऐसे खाने की कभी कोई भूख लग जाती है। इस टाइम पे सिर्फ ये आम ही पड़ा हुआ था तो आम ही काट के खा लिया। तो भाई ये है एक्चुअल रीज़न इस तोंद के बाहर आने का। तो चलो ठीक है, खा लेता हूँ और फिर सो ही जाऊँगा थोड़ी देर, एक वीडियो एडिट करनी है वो एडिट करके अराउंड दो बजे के आसपास। फिर कल मिलता हूँ, कल फ़ोन की डिलीवरी होने वाली है, कल ही पूरी स्टोरी सुनाता हूँ मैं क्यों फ़ोन चेंज कर रहा हूँ, कौन सा ले रहा हूँ, नहीं वो मैं बताऊँगा नहीं, वो एक्चुअली मैं सीधा दिखाई दूंगा जैसी डिलीवरी आ जाएगी उसकी। तो ठीक है भैया कल बात करते हैं, अभी खा लेता हूँ मैं जल्दी।
तो अभी सुबह के साढ़े आठ बज रहे हैं और भाई मैं इतनी जल्दी उठता नहीं हूँ, मैं अराउंड ग्यारह बारह बजे उठता हूँ, लेकिन मेरे पास मैसेज आया कि फ़ोन जो है वो डिलीवर हो जाएगा आज। तो उस मैसेज से ही मेरी नींद खुल गई। तो भैया अब तो वेट हो नहीं रहा है कि फ़ोन किसी भी वक्त डिलीवर हो सकता है और फटाफट से मैं लेकर अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाऊंगा कौन सा फ़ोन है वो। और हाँ, मैं सोच रहा हूँ एक वीडियो बनाऊँ जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से मैं चौबीस घंटे अपने गेमिंग रूम में बिताता हूँ, क्योंकि जब से लॉकडाउन चल रहा है मैं यहीं पर ही हूँ लगभग दो ढाई महीने से। तो काफ़ी लोग पूछ भी रहे थे कि क्या करते हो, खाना कैसे खाते हो। तो वो वीडियो अगर आप देखना चाहते हो उसका टाइटल रहेगा spending twenty four hours in my gaming room. देखनी है वीडियो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। अब खड़े होते हैं फटाफट से, थोड़ा मुंह हाथ धो लेते हैं। फ़ोन हो सकता है डिलीवर, पहले स्टोरी सुनाऊंगा फ़ोन की, या फिर पहले अगर आ गया तो ले ही आऊँगा, देखते हैं जैसे भी होता है।
भाई मैंने जो डिलीवरी एड्रेस है वो घर का डाल दिया था, तो फ़ोन अभी घर पर डिलीवर हो गया है। मैं अभी जाता हूँ, पास में ही है घर, और लेकर आता हूँ फ़ोन को।
Fifteen minutes later.
लो भाई आ गया है नया नवेला Mobile फ़ोन, फटाफट से चलते हैं और अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी।
तो भैया जी आपको स्टोरी सुनाते हैं कि फ़ोन का क्या सीन है भैया। तो देखो पिछले लगभग डेढ़ से दो साल हो गए हैं मुझे ये फ़ोन यूज़ करते हुए। ये है वन प्लस सिक्स। आप में से बहुत लोगों ने मेरा ये फ़ोन देखा भी होगा। भाई ये जो फ़ोन है ना ये मेरे लिए बेस्ट था, मुझे मुझे कोई दिक्कत नहीं थी आज से तीन चार महीने पहले तक, क्योंकि इस फ़ोन के जो फीचर्स है ना वो मेरे पूरे काम आ रहे थे, मतलब उससे ज़्यादा मेरे को ज़रूरत भी नहीं पड़ रही थी कभी। बट हुआ क्या, मेरी गलती है ये, इस फ़ोन में तीन चार दिक्कतें आ गई। सबसे पहली दिक्कत है इसके चार्जिंग पोर्ट को लेकर, ये थोड़ा सा लूज हो चुका है। तो मुझे जब मैं चार्जर फिट करता हूँ ना तो मुझे बहुत मतलब घुसा के और फिर एकदम से मतलब किसी एंगल पे, पर्टिकुलर एंगल पे इसको फिट करके लगाना पड़ता है, तभी जो है चार्जर काम करता है, वरना काम नहीं करता है। तो ये दिक्कत मेरे को देता था सबसे ज़्यादा ड्रोन उड़ाने में, क्योंकि भाई ड्रोन में मैं कंट्रोलर में मुझे ये लगाना पड़ता था फ़ोन, और बीच में अगर गलती से भी फ़ोन में से ये डिस्कनेक्ट हो जाता तो भैया ड्रोन भी मेरा चला जाता, तो इसलिए ये दिक्कत थी बहुत बड़ी। दूसरी इसकी बैटरी बैकअप में थोड़ा सा इशू आ चुका, पहले मेरा पूरा दिन निकाल देता था बैटरी बैकअप, लेकिन अब नहीं निकाल पाता है। ये भी मेरी गलती है, एक्चुअल मैं चार्ज पे लगा लगा के फ़ोन पे यूज़ करता था, कभी व्हाट्सएप यूज़ कर रहा हूँ, कभी मैं जीमेल यूज़ कर रहा हूँ, कभी यूट्यूब। तो चार्जिंग पे लगा के आप फ़ोन यूज़ मत करा करो, जल्दी बैटरी ख़राब हो जाती है। ये दिक्कत आई। तीसरी सबसे बड़ी दिक्कत, ये दिक्कत नहीं है एक्चुअली में, क्योंकि कवर से ढक जाता है। तो ये देखो इसका बैक पैनल जो है ये टूट चुका है, और ये अभी पिछले महीने ही टूटा है, इसी जगह पर। यहाँ पर फ़ोन रखा हुआ था कवर के साथ और मैं फ़ोन पर चढ़ गया, पर कवर लगा हुआ था इतना मोटा, फिर भी पता नहीं इसका बैक पैनल पूरा टूट गया, क्योंकि ग्लास का बना हुआ बैक पैनल। तो ये मुझे अच्छा नहीं लगता है, खैर कवर के नीचे दिखता भी नहीं है। इसके अलावा यार इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये तीन दिक्कतें थी मेन। तो जो पहली दो दिक्कत है ना वो है, उस वजह से मुझे एक फ़ोन बदलना ही बदलना था भाई, क्योंकि बिना बैटरी बैकअप के मेरा काम नहीं चलता, बहुत काम होता मुझे फ़ोन से पूरे दिन में। तो इसलिए मैंने डिसाइड किया एक फ़ोन लेने का। बट भाई इस टाइम पे आपको पता ही है दो तीन चीज़ें लेने का मैं प्लान कर रहा हूँ। बाइक हो गई जिसमें से, तो उसमें मैं सोच रहा था यार पैसे ज़्यादा ना ही खर्चूँ, बट कम पैसों में अच्छे फ़ोन मिलते ही कहाँ, आपको पता ही है जो अच्छे फ़ोन है वो सारे चालीस पचास हज़ार के आसपास है। तो इसलिए मैंने ये फ़ोन ऑर्डर करा। फटाफट से इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं अंदर कौन सा फ़ोन है। मुझे तो पता ही है, आप देखो कौन सा फ़ोन है। और हाँ सच, डिलीवरी लेने टाइम पर घर पर भी सैनिटाइज कर लिए थे। एक्चुअल में दो प्रोडक्ट आए हैं इसमें, ईयरफोन्स है, कौन से ईयरफोन्स है वो भी दिखाता हूँ। तो दोनों प्रोडक्ट घर पे भी सैनिटाइज हुए, और जब मैं यहाँ पर रूम पे लाया तो पहले मैंने भी बाहर सैनिटाइज किया अच्छे से बिल्कुल, और फिर मैं इसको अंदर लेकर आया हूँ। तो खोल लेते भैया, इंतज़ार नहीं हो रहा। आह, ओहो, पैकेट के अंदर एक और डब्बा के निकालो निकालो। तो ये देखो भाई लोग, अब पीछे से देखकर आपको पता चल ही गया होगा, आगे भी देख ही लो। ये है भैया वन प्लस सेवन टी प्रो, गजब का फोन है, around forty eight forty nine thousand के आसपास है। बट एक्चुअल में ये फोन मेरा नहीं है, इसके अलावा भी एक और फोन है जो मैंने लिया है। कौन सा मॉडल है वो मैं आपको बताता हूँ, और ये फोन किसका है वो भी मैं आपको बताता हूँ। और ये फोन जो है अभी अमेज़न और वन प्लस की वेबसाइट पे फ्लैश सेल में मिल रहा था। अब मैं डायरेक्ट जाके भी ले सकता था, बट मुझे एकदम याद आया LetyShops का, मैंने कहा चलो वहीं से ले लेते हैं और थोड़ा बहुत एडिशनल कैशबैक भी मिल जाएगा मुझे। तो फिर क्या था, जैसी सेल शुरू होने वाली थी उससे पहले मैं लेटी शॉप गया, फटाफट से जो है रीडायरेक्ट हो गया वेबसाइट पे और वहां से फोन परचेज कर लिया। और 24 घंटे के अंदर अंदर मैंने जो है पाँच सौ रुपये का कैशबैक अर्न कर लिया। एक तरह से ये सेविंग्स ही हो गई एक्स्ट्रा। तो भाई डिस्क्रिप्शन में LetyShops का जो है लिंक दे रखा है, वहां से डाउनलोड करो, रजिस्टर करो, काफी आसान है रजिस्टर करना। और फिर जिस भी स्टोर से शॉपिंग करनी है, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, जियो वगैरह, उस पर क्लिक करो, वो आपको डायरेक्ट कर देगा सीधा उनकी वेबसाइट पे, वहां से शॉपिंग करो नॉर्मली जैसे करते हो। और फिर चौबीस घंटे में आपका जो कैशबैक है आपके माई अकाउंट सेक्शन में रिफ्लेक्ट हो जाएगा। और सबसे अच्छी चीज है कि आप यूपीआई से अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ भी कर सकते हो सारा कैशबैक। और भाई अगर आप कोई भी बड़ा आइटम ले रहे हो जैसे कि फ्रिज या फिर एसी फ्लिपकार्ट से LetyShops के थ्रू, तो आपको एडिशनल पंद्रह सौ रुपए तक का कैशबैक मिल जाएगा। और भाई आपने नॉर्मल फ्लैश सेल सुनी होगी, लेकिन ये लोग तो भाई कैशबैक पे ही फ्लैश सेल निकाल रहे हैं। आपको फ्लिपकार्ट, मिंत्रा जैसे बड़े स्टोर पे तीन से पांच टाइम ज्यादा कैशबैक मिल जाएगा। जैसे अभी टाटा क्लिक पे thirteen point two five percent का, फ्लिपकार्ट पे थर्टीन पॉइंट एट का कैशबैक मिल रहा है। नॉर्मली तीन चार परसेंट पांच परसेंट होता है, बट अभी तेरह चौदह परसेंट मिलना बहुत बड़ी बात है। तो भैया आप भी वन प्लस या फिर कोई और डिवाइस लेने का सोच रहे हो तो भैया LetyShops डाउनलोड कर लो, वहीं से खरीद लो, एक्स्ट्रा कैशबैक मिल जाएगा, आपका ही फायदा है, जैसे मेरा पाँच सौ रुपये का फायदा हो गया। तो ये देखो भाई यहाँ पर तीन डब्बे है, ईयरफोन्स पे आएंगे। सबसे पहले है ये वन प्लस सेवन। अब आप ये पूछोगे किसका है, तो मैं सारा सीन समझाता हूँ एक्चुअल में स्टोरी क्या है पूरी। बट ये जो ईयरफोन्स है ये मेरे भाई के है, मेरे पास मीवी के ऑलरेडी ईयरफोन्स थे, बट उसको भी लेने थे तो उसको मैंने मंगवा दिया अराउंड तेरह सौ रुपये के शायद से, तो इसको तो साइड रखते हैं। बट इन दो फोन की स्टोरी क्या है, मेरा फोन इसमें से कौन सा, ये है वन प्लस सेवन, ये है वन प्लस सेवन टी प्रो। तो जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था थोड़ी देर पहले कि मेरे को बाइक भी लेनी है और भी खर्चे है, तो मैं ज़्यादा खर्चना नहीं चाहता था। तो ये जो सेवन टी प्रो है ये मेरे भाई ने लिया एक्चुअल में, और वो अभी तक यूज़ कर रहा था वन प्लस सेवन। उसने ये कुछ महीने पहले लिया था, अराउंड पाँच छः महीने पहले, तो बिल्कुल नए जैसा था उसका फ़ोन। तो उसने ये फ़ोन बेचना था, तो मैंने उससे ये फ़ोन उन्नीस हज़ार में खरीद लिया और उसने फिर सेवन टी प्रो ले लिया। अब आप लोग कहोगे एट क्यों नहीं लिया, एट प्रो क्यों नहीं लिया? एट प्रो अभी सेल में आया नहीं था और एट से ज़्यादा अच्छा सेवन टी प्रो था, तो मैंने उसको सजेस्ट किया कि एट मत ले, सेवन टी प्रो ले ले, सस्ता भी पड़ेगा उससे दो तीन हज़ार रुपये, और फीचर वाइज भी ये थोड़ा बेटर है प्रोसेसर को छोड़कर। बाकी कैमरा वैमरा सब देखा जाए तो इसका अच्छा है, आप रिव्यू देख लेना, मैं रिव्यू नहीं बता रहा यहाँ पर फोन का। तो भाई पूरी बात को शॉर्ट करके बताऊं तो अभी मेरा नया फोन जो है वो है one plus seven, one plus six से सीधा मैंने शिफ्ट करा है सेवन में। सिर्फ एट और एट प्रो ले सकता था, बट मैं पैसे नहीं खर्चना चाहता, आपको बता ही दिया। और ये फोन मेरे को भाई को देकर आना है अभी घर पे, क्योंकि उसका जो पुराना फोन है यानी कि वन प्लस सेवन, उससे सारा डेटा ट्रांसफर होगा one plus seven T pro में, और फिर मुझे वो सेवन मतलब दे देगा, मैं अपनी सिम विम डाल दूंगा उसमें। तो ये देखो आपको भी थोड़े से दर्शन करवा दूं नए फोन के। इस वाले फोन का डब्बा भाई पिछले वाले वन प्लस सेवन से देखना कितना लंबा है, मतलब ये छोटू सा और वो बड़ा सा।
ओ भाई डिज़ाइन तो खतरनाक लग रहा है। हेजल ब्लू कलर था इसमें एक ही। तेरी यार मेरा इसी पे दिल आ रहा है। ओहो देखना क्या क्लासी फोन लग रहा है भाई साहब। बैक में देखो कलर भी अच्छा लग रहा है, बट ये कवर ही चढ़ाएगा तो भाई कवर का क्या ही, मतलब कलर का क्या ही लेना देना। बट यार एक्चुअल में दिखने में बहुत ज़्यादा क्लासी लग रहा है। तो चलो फर्स्ट बूट करते हैं इसको। अपना फ़ोन नहीं है बट फिर भी दिखा रहा हूँ आपको वीडियो में, अपना तो वन प्लस सेवन है। इसके अलावा भाई फ़ोन के डब्बे के अंदर तो वही होगा अपना नॉर्मल चार्जर है, सिम इजेक्टर ट्रे है और क्या है वायर वगैरह ये। चलो इसको तो रखी, अच्छा कवर भी है, सॉरी ये रहा कवर, कवर लगा ही देता हूँ भाई। लो जी, तो फटाफट से इसको सेटअप करता हूँ। तो लो भैया सेटअप जो है कंप्लीट हो चुका है और डिस्प्ले क्वालिटी यार बहुत तगड़ी लग रही है मुझे। कैमरा वैमरा भी काफ़ी मस्त है इसका, मेरा सच में दिल आ रहा है इसमें। तो इसमें कैमरा जो है देखो ऊपर से निकल के आता है, अगर आपको दिख रहा होगा तो कैमरा बंद कर दूंगा तो चला जाएगा वापस। तो सही चीज़ है ना यार, मस्त लग रहा है फ़ोन तो। कोई नहीं, अगले साल अपन को ही मिल जाएगा मस्त। तो भैया फ़ोन तो मैंने सच आपको दिखाया नहीं ना, मैं भूल गया। तो ये मैंने लिया अपने भाई से जो वन प्लस सेवन वो है, ये भी ब्लू कलर का ही है, बिल्कुल नया पड़ा है, कंडीशन बिल्कुल, बस थोड़ी सी मिट्टी है वो साफ़ कर लूँगा तो चमचमा जाएगा। बट अभी मुझे फटाफट से काम करना है। ये जो भाई का फ़ोन है इसमें से सारा डेटा बैकअप लेके अपने Pc में डालना है और फिर इसको मैं पूरा फॉर्मेट करके अपने पुराने वाले फ़ोन का यानी वन प्लस सिक्स का डेटा सारा इसमें ट्रांसफ़र कर दूंगा। तो इसको लगा देता हूँ मैं ट्रांसफ़र होने में, Pc ऑन कर दिया। लेकिन मैंने आ, ये जो लिए थे ना एयरपोर्ट, ये सेकंड जनरेशन वाले एयरपोर्ट्स है, एयरपोर्ट्स प्रो नहीं नॉर्मल एयरपोर्ट्स। तो यार ये ना इसका जो शेल है ना वाइट कलर का है, जैसे कि आपको दिख ही रहा होगा, तो ये बहुत जल्दी ना गंदा हो जाता है। तो मैं इसके लिए कवर भी लेकर आया हूँ बाजार से जाके। एक्चुअल मैं टेम्पर्ड ग्लास लगवाने गया था अपने नए वन प्लस सेवन में, तो ये मैं इसका कवर ले आया हूँ। देखो मस्त लग रहा है ना क्या धांसू सा। तो अब ये ब्लैक कलर का है ना, तो इससे क्या है कि मतलब गंदा नहीं हुआ करेगा जल्दी से। तो लगाना इसको बहुत आसान है, अपना ऐसे फिट कर दो डायरेक्टली। ये लो भैया थोड़ी सी मिट्टी लग गई है इसमें ब्लैक कलर में, तो ऐसा कुछ लग रहा है। ये की रिंग टाइप का भी हो जाएगा, कहीं पे बैग वैग में लटकाना हो और ये सीधा डायरेक्ट खुल जाया करेगा। तो अब सही है भाई, गंदा भी नहीं हुआ करेगा। Pc ऑन हो गया, फटाफट से बैकअप ले लेता हूँ। ओ भाई साहब, तो मैंने अभी इसके फ़ोन में चेक करा, व्हाट्सएप की एक लाख चौदह इमेजेस है, मतलब वन लाख फोर्टीन इमेजेस, और टोटल तो लगभग डेढ़ लाख के आसपास फोटोज़ है। तो बैकअप लेने में काफ़ी टाइम लगेगा, मतलब मेरा राइजन नाइन प्रोसेसर वाला P, Pc है तब भी इतना टाइम ले रहा है लोड होने में। चलो कोई नहीं, अब करना तो है ही भाई, शाम हो जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा। तो कल जो हमने काम छोड़ दिया था अधूरा पर्दों वाला, वो आज पूरा हो जाएगा, क्योंकि अज्जू है मेरा दोस्त, इसके बाद ड्रिलिंग मशीन है, तो अभी ड्रिलिंग मशीन से वो लग जाएंगे जिस पे पर्दे लगेंगे। तो फटाफट से काम निपटाते हैं यहाँ का भी।
तो ये देखो भाई लोग फाइनली खिड़की के पर्दे ये लग चुके हैं, ये लग गया है उस अलमीरा के आगे का। इस पर्दों की वजह से कमरा बहुत भरा भरा सा लग रहा है, थोड़े से लंबे भी पड़ गए हैं, बट मैं ये फोल्ड करवा के सिलाई करवा दूंगा। और इधर गेट के यहाँ पर ये है, तो यहाँ पर जो भी सामान टंगा होता है वो ढक जाएगा इन पर्दों से। एक मिनट दिखाता हूँ। तो ये देखो गेट पूरा ढक गया, तो ये सही लग रहा है। पहले बड़ा बेकार सा लगता था जब बैकग्राउंड में आता था वीडियो के। और भाई आज शाम से डेटा ट्रांसफर हो रहा है, मतलब इतनी फोटोज़ है ना फ़ोन के अंदर, अभी तक नहीं हुआ, अभी भी दिखा रहा है दो घंटे चालीस मिनट, मतलब ऑलरेडी छः घंटे तो हो ही चुके हैं, दो घंटे चालीस मिनट और नौ घंटे में पूरा बैकअप जा रहा है। उसके बाद मैं अपने पुराने फ़ोन से इस नए वाले फ़ोन में बैकअप लूँगा, तो बहुत टाइम लगने वाला है, मेरे को लग रहा है आज रात पूरी निकल जाएगी। तो इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं, मैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में मिलूंगा। LetyShops के जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दे रखा है। बाकी कमेंट सेक्शन में ये बताना कि पर्दे कैसे लग रहे हैं, मतलब डिज़ाइन जो मैंने चूज़ किया, मैं खुद खरीद के लाया था, तो थोड़ा सा मेरी चॉइस के ऊपर भी ज़रा अपनी टिप्पणियाँ दे देना नीचे कमेंट सेक्शन में। बाकी spending 24 hours in my gaming room वाला जो व्लॉग है वो भी अगला व्लॉग आ जाएगा संडे को शायद से। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and as always तीखे रास्तों पर नहीं पड़ना फीका। बाय।